हलो, मिश्रा क्रासिस की तरफ से सभी को नमस्कार, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने अपने ग्रूप पर सेर कर लें, री नीट सुप्रिम कोर्ट, बड़ी खुसकबरी 2024, देखिए री नीट के उपर सुप्रिम कोर्ट के अंदर कड़ी बहस चल रही है, कुल मिला करके सुप्रिम कोर्ट भी ये समझ चुका है कि नीट का एक्जाम का पेपर लिएक हुआ है, लेकिन ये दुरभाग है, कि जब तक ये प्रूप नहीं होगा, कि पेपर लार्ज क्वांटिटी में लिएक हुआ है, तब तक री नीट नहीं होगा, देखे, अगर जो आप सच्चाई जानते हैं, सब जानते हैं, कि देखे, पेपर अगर जरासा भी लिएक हुआ है, एक घंटे के लिए ही लिएक हुआ है, इसका मतलब आपकी प्रावेशी खत्म हो गई है, इसका मतलब पेपर तो बाहर आई गया है, बले ही एक बच्चे ने इसकी चीटिंग की है, तो री नीट होना चाहिए, लेकिन ना ऐसा सुप्रिम कोर्ट चाहता है, ना ऐसा NTA चाहता है, ना ऐसा सरकार चाहती है, अगर साप शुत्रिक एक्जाम की बात करें, तो पेपर बिल्कुल लीक नहीं होना चाहिए, यहां तो प्रूफ हो रहा है कि पेपर लीक हुआ है, फिर भी डिसीजन इस बात की धेर में आ रहा है, अभी तक नहीं आया है, कि कितने skill पर paper leak हुआ है अगर बहुती कम skill पर paper leak हुआ है तो reneat नहीं होगा large scale पर हुआ है तो reneat होगा इसी के उपर अभी discussion चलना है और जैसे ही कोई result आता है हम आप तक पहुँचाएंगे अभी हम कुछ नहीं कह सकते हैं reneat होगी या नहीं होगी आसा करते हैं आज result आ जाना चाहिए इसी कड़ी में मिस्टा क्लासेस के दोरा एक good news है मिस्टा क्लासेस के दोरा भायों की नई NCRT बैच start कर दी गई है ये बैच साम को साड़े आठ से 10 विजे तक चलती है इस बैच को join करने के लिए इस नमबर पर बात करें 9826135699 या दूसर नमबर 9893603572 पर contact करें इसमें 11 और 12 की बायों की NCRT word to word पढ़ाई जा रही है टेचिंग इंडिया की टाप क्लास की मिलेगी फीस इंडिया की सबसे कम ये बैच को join करना है तो जल्दी करें ओके झाल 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 झाल